टुन्टुनी चड़िया ने आम बेशकर पैसे कमाई और खुशी-खुशीन पैसों को लिए वो अपने घर लोट रही थी पर रास्ते में उसने देखा कि किसी का ध्यान्त हुआ था उसके सगे संबंदी सभी रो रहे थे टुन्टुनी ने उनके पास जाकर पूछा कौन ही वो और उनका ध्यान कैसे हुआ अपने आसों को पौशते हुए लूसी कबोतरी ने कहा आगे देखने से पहले आपको सिर्फ एक छोटा सा कांटा चुपचाए तो दर्द होने लगता है पर वो एक बापी है जो रोज़ाना अंगारों पर चलकर आपके लिए दो वक्ती रोटी के इंतिजाम करता है तो उस प्यारे से पापा के लिए एक लाइक और सब्सक्राइ पिछली बार जो बार आई थी उसमें हमारा सब कुछ नश्ट हो गया छोटे छोटे आम तेज बरसात की वज़ा से तूट कर बिखर गए ना जाने उनके मन में क्या चल रहा था इस तरह हमें छोड़ कर चले गए लूसी से सारी बात जान कर टुंटुनी चडिया को बहुत दुख हुआ वो अपने घर चली गई क्या हुए टुंटुनी चडिया तुम्हारा चहरा इतना उतरा हुआ क्यों है आखिर बात क्या है मेरे दिल की बात आप बहुत अच्छे से जान लेते हो मैं जब भी उदास होती हूँ आप पैचान लेते हो ना जानी कैसे दरसल जब मैं आम बेशकर घर वापस लोट रही थी तब मैंने किसी को मरा हुआ देखा जब मैंने पूछताच की तो पता चला की कर्स के बोश के तले वो दब कर मर चुका है क्या जिन्दगी की कोई कीमत नहीं उसे अपने बच्चों के बारे में सोचना चाहिए था पर तुम्हारे हिम्मत की दाद देनी होगी बाकियों की तरह हमारे भी आम के बगीचे नश्ट हो गए तुमने अपनी हिम्मत नहीं खोई आपी ने तो अभी कहाना की जिन्दगी बहुत खुब सूरत होती है यूँ वो पती पत्नी अपनी पिछली जिन्दगी के बारे में कुछ बात कर रहे थे आखिर इन दोनों की क्या कहानी है चलिए हम इस कहानी में देखते है ठीक एक महीने पहले तुन्टुनी चडिय अपने आम के बगीचे में खड़ी खुश हो रही थी अरे वा इस बार तो आम के उपश बहुत ज्यादा हुई है आम में मिठास भी बहुत ज्यादा है इस बार हमें बहुत ज्यादा फाइदा होने वाला है यूही मनी मन सोचकर तुन्टुनी चडिय बहुत खुश हो रही थी उसके पतियों तुन्टुनी चडिया ने मिलकर रात पर जाकर अपने बगीचे की रखबाली की फीक बारा बजे की समय तेज बर्सात होने शुरू हुई वो दोनों ये देखकर घबरा गए और वही पर बने अपने छोटी से घर की पीतर चले गए दोनों ये देखकर दुखी हो रहे थे फे भगमाल आखों के साबने सारे सपने तूट कर जड़ रहे हैं दुखी पती पतनी युई ही देखे जा रहे थे वो राग बीद गई अगली सुबह जब बारिश थम गई थी तब उन दौनों ने अपने बिखरे हुए बगीजे की ओर देखा और फूट फूट कर रोने लगे सब कुछ तहस नहस हो चुका था आस पड़ोस में रहने बाले सभी पक्षी भी अपने बगीजों खेती की नश्ट होने पर रोई जा रहे थे पहले तो टुन्टुनी चड़िया बहुत दुखी हुई फिर हिम्मत से काम लेते हुए टुन्टुनी ने अपने पती से कहा सुनिए अब खिंता मट कीजे इस लुकसान को फायदे में कैसे बदलना है मैं अच्छे से जानती हूँ टुन्टुनी चड़िया का पती उससे आश्चर ये से देखने लगा टुन्टुनी ने तुरं सारे जड़ेवे फलों को इखटा कर टोकरी में भरा अपंग पती को अपने उपर ढोकर वो से घर छोड़ाई टुन्टुनी की पती की समझ में कुछ नहीं आ रहा था स्टाम लेलो वहां से गुजर रहे सभी पक्षियों को ये कुछ अजीब सा लगा क्यूंकि पहले कईयों ने से नहीं चखा था वो सभी टुन्टुनी के पास आए टुन्टुनी ने कच्ची अम्या काट कर नमक मेरा छड़कुर ने खाने के लिए दिया अरे वा में तीका तीका खटा खटा हमें और एक प्लिट दे दे ना ये के बाद एक टुन्टुनी के पास कई ग्रहकों ने कच्ची अम्या काई सभी को भा गई थी शाम तक टुन्ट promise के सारे आम खतम हो गए उस दिन टुन्टुनी ने बहुत पैसे कमाई थे इस तरह टु उन्दुनी ने अकेले ही लगाता एक महीने तक महनत की, इसी विश्य पर दोनों बात कर रहे थे। और अज्जात होने पर भी तुमने हिम्मत नहीं हारी, और खूब महनत करके तुमने फिर से सब कुछ हासिल कर लिया। और एक तरफ तुम हो, और दूसरी तरफ वो है, जो अपनी जिन्दगी में आये तूफानों का सामना नहीं कर पाया, और जिन्दगी से ही हार मान ली, तुम्हें देखकर सभी का मनोबल बढ़ेगा। भगवान ने हम सबको एकी जिन्दगी दी है, उसे नकारकर में उनका पमान नहीं कर सकती, जो मेरी जिन्दगी में तूफान आया है, अगर उससे में डर जाओंगी तो, आने वाली जिन्दगी में भगवान ने मेरे लिए जो खुशिया लिकी हूंगी, वो तुम्हें हो गई हूँ अब तुम तो बहुत जल्दी नीचे गिरने वाले हो मैं गिरने वाला हूँ काश किसी भी पक्षी को पता ना चले कि मैं जादू याम हूँ कोई लाल ची पक्षी मुझे ले गया तो पता नहीं क्या क्या मांगेगा अरे तुम कुछ बोलना ही नहीं ऐसा करने से किसी भी पक्षी को तुम्हारी सच्चा ही पता नहीं चलेगी हाँ ये एडिया सही है अरी वा मिल गया आश का खाना टुन टुनी चुडिया जमीन पर उतर कर उसके पास पहुची उसने आम पर दो तिन मुँ मारे और मज़े से उसको खाने लगी अरे वा कितना स्वादिश टाम था मज़ा आ गया काश की अब थोड़ा पानी मिल जाता तो और अच्छा होता उसके इतना कहते ही आम चमकने लगा जिसको देखकर टुन टुनी चौक पड़ी और उसके सामने पानी से भरा मटका आ गया अरे ये कैसा चमतकार है मेरी ख्वाइश करते ही पहले आम चमका और उसके बाद यहाँ पानी आ गया कहीं ये जादु याम तो नहीं है तब तक आप लोग कॉमेंट में बताएं 21 इंटु 4 कितने होते हैं हाँ तुमने सही पहचाना अरे वह तुम तो बोल भी सकते हो हाँ तुन्टुनी मैं जादु याम हूँ अगर कोई जानवर मेरा एक बाइट खाकर विश मांगे तो मैं उसकी विश पूरी कर देता हूँ ओ अच्छा लेकिन जब तुमारे अंदर खाने को कुछ बचेगा ही नहीं तो क्या होगा किसी भी पक्षी की तीन खुआईश पूरी हो जाने के बाद मैं फिर से पूरा हो जाता हूँ और फिर उस पक्षी के हुक्म का गुलाम नहीं रहता तो ठीक है मेरी दूसरी खुआईश है की तुम हवा में उड़कर कहीं भी जा सकते हो उसके इतना कहते ही आम हवा में उड़ गया तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया टुन्टुनी अब मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा उस दिन के बाद वो दोन साथ साथ रहने लगी टुन्टुनी अब जंगल की सभी जानवरों की खुब मदद करने लगी जो भी जानव कोई चीज चाता टुन्टुनी इसको लाकर दे दिया करती ये बाद जंगल में फैल गई और इसी तरह बिल्लु बिल्ला की कानों तक ये बाद पहुँच गई लालची बिल्लु इसके पीछे कर ऐसे जानने के लिए टुन्टुनी के पास पहुँचया हाई हाई मेरी कोई मदद करो टुन्टुनी कहा हो तुम क्या बात थे बिल्लु तुम ऐसे क्यों करा रही हो टुन्टुनी मेरी चाती में बहुत दर्ध हो रहा है तुम मेरे लिए अभी काली पहाडी पर उगने वाला फूल आ सकते हो उसमें हर दर्द को गायब करने की शक्ती होती है उसको तड़कता देखकर तुन्टुनी को उस पर रहम आ गया तुम यही रुखना दोस्त, मैं बस अभी आती हूँ यह कहकर तुन्टुनी अपने घर के अंदर चली गई बिलोटा भी दबे पाउस के घर के अंदर जाग कर देखने गया तुन्टुनी ने आम के अंदर एक मुँ मारा और फिर बोला जादुयाम, मुझे अभी काली पहाडी पर उगने वाला नीला फूल चाहिए इतना सुनते ही आम चमकने लगा और उसके सामने नीला फूल आ गया तब भी बिल्लु अंदर घुस गया मैंने सब कुछ देख लिया ऐसा कहकर उसने जल्दी से आम के अंदर मुँ मार कर एक बाइट खा लिया ऐ जादुयाम अब तुम वही करोगे जो मैं कहूंगा मेरे साथ अभी के अभी मेरे घर चलो ऐसा कहते ही आम चमकने लगा और हवा में उड़ गया तुम ये ठीक नहीं कर रहे हो बिल्लु आम दोस इसके साथ मत जाओ इसने मेरा बाइट खाकर ख्वाइश की है टुन्टुनी मुझे इसकी ख्वाइश पूरी करनी ही पड़ेगी अब बिल्लु बिलोटा वहां से निकला और आम भी बेबस होकर उसके पीची पीची उड़ गया पता नहीं ये बिल्लु क्या करेगा एज जादू याम आज जो शिकार भालु ने किया है उसको वहां से गायब करके अभी के अभी मेरे सामने लेकर आओ इतना कहते ही याम चमकने लगा कुछ पल में बिल्लु बिल्ला की सामने खाना आ गया अरे वाह कितना ताजा मास है ये कहकर बिलोटस को मजे से खाने लगा अगले दिन बिल्लु बिलोटस सोचने लगा आज तो मेरा मन है कि जिगर बास के हाथो शिकार की उवे जानवर का मास खाऊं ऐसा कहकर उसने आम को हुकम दिया बास की खाने की चूरी होने वाली बात अब पूरे जंगल में फैल गई और जिगर बास ने शाम की टाइम सभी पक्षियों को सबा में आने को हुकम दिया वाह मज आ गया ये जिगर बास का शिकार दो बहुत ही बड़ा निकला आगे भी कई दिनों तक चल जाएगा ऐसा कहकर वो आराम से सो गया शाम की टाइम टुन्टुनी चड़िया उसकी पास आई टुन्टुनी तुम यहां क्या कर रही हो मैं मेरी दूस आम से मिलने आई थी ये सब मेरा है तुमको इसकी परवा करने की कोई जरूरत नहीं है ऐ जादु याम आज तुम मेरे लिए ताजी ताजी मचलियों का इंतिजाम कर दो बिल्लू बिल्ले तुम्हारी तीन ख्वाइशे पूरी हो चुकी है अब तुमारा कोई हुक्म मुझ पे नहीं चलने वाला तुम जूट बोल रहे हो तुन्टुनी की तो तुमने अंगिनत ख्वाइशे पूरी की है फिर मेरी बस तीन क्यों तुन्टुनी एक अच्छी चिडिया है वो हमेशा लोगों की भलाई के लिए मेरी मदद लेती थी इसलिए मैं उसकी हर ख्वाइश पूरी करता था लेकिन तुम लाल ची जानवर हो तुमने मुझ से चोरी करवाई अब मैं तुमको इसकी सवा भी दिल्वा कर रहूँगा चलो टुन्टुनी सभा का टाइम हो गया है ऐसा केकर जादू यामो टुन्टुनी दोनों हवा में उड़ गए और पिल्लू बिल्ला भी उनकी पीछे पीछे उनको रोक निकली भागने लगा सभा लग चुकी थी और सभी पक्षी जिगरबास के सामने खड़े थे आज मेरा भी खाना चोरी हो गया आखिर वो जानवर कौन हो सकता है जो इतनी सफाई से चोरी कर रहा है तबी आमो टुन्टुनी वहां पहुँचे बिलोटा भी उनकी पीछे पीछे वहां पहुँच चुका था जिगरबास मैं तुमको कुछ बताना चाहता हूँ अरे एक आम कैसे बोल रहा है जिगरबास मैं एक जादू याम हूँ आज तक जंगल में जो भी चोरिया हुई वो मुझसे बिलोबीलोटे ने जबर्दस्ती करवाई थी तुम्हारी इतनी हिम्मत बिलोबीलोटे तुमको कालेबानी की सजा दी जाती है आज से तुम वही कैद रहोगे बिलोबिल्ला को उसके किये की सजा मिल चुकी थी ये सुनकर टुन-टुनी खुश हो गई चलू आम अब तुम मेरे घर चलो आम टुन-टुनी के साथ उसके घर चला गया और उस दिन के पास से आम हमेशा टुन-टुनी के साथ ही रहने लगा कालू कववा आम वाला अपनी पत्मी टुन-टुनी चड़िया और अपनी बेटी बुलबुल के लिए जब वो आम लाता था तो बड़ी बड़ी आम को चाट कर अलग रख लेता था और उन्हें आराम से बैठ कर खाता था एक दिन कालू कववा अपनी दुकान पर बैठा आम बेच रहा था अरे वा कालू भाई साब बड़े ही अच्छे आम दिख रहे हैं जरा मेरे लिए आम तो पैक करना हाँ बंटी बाई जरूर लीजिये न मैं अभी आपके लिए दो किलो आम पैक कर देता हूँ कालू कववा जल्दी छोटे वाले आम पैक करकी बंटी कबूतर को देनी लगता ही अरे अरे कालू भाई क्या कर रहे हो छोटे आम मत दो मुझे ये बड़े वाले आम दो न अरे बेफिक्र रहो बंटी भाया मैं तुम्हें अच्छे और मीठे आम ही दे रहा हूँ वो बड़े आम तो बस देखने में सुन्दर लग रहे हैं मीठे तो ये छोटे वाले आम ज्यादा होते हैं ये वाले आम ले जाओ और देखना कल दोबारा फिर यही वाले आम लेने आओगे अच्छा ऐसी बात है तो फिर ठीक है दे दो कालू का वो बंटी कबूतर को छोटे छोटे आम पैक करके दे दिता ही और बंटी कबूतर वहां से चला जाता है तब तक आप लोग कॉमेंट पे बताए सेवन इंटू सेवन प्लस त्री कितने होते हैं जल्दी से अपने ये बड़े वाले आमों को छुपा कर रख देता हैं सामने रखो तो लोग इसे जल्दी खरीदेंगे और तुम्हारे आम जल्दी पिख जाएंगे अरे टूनी वहन क्या बताूं ये बड़े वाले आम कोई नहीं खरीता क्योंकि ये ज़ादा मीटे नहीं होते हैं इसलिए मैं इने उठा कर नीचे रख रहा हूँ और ये अच्छे ताजे वाले आम उपर रख रहा हूँ क्या कह रहे हो कालू भाईया ये बड़े वाले आम तो बड़े ही अच्छे होते हैं अरे टूनी बहन ये आम काफी महंगे होते हैं और मीठे भी उतने नहीं होते इसलिए इसे कोई नहीं खरिदता कोई बात नहीं भाईया आप परिशान मत हो मैं आपके ये आम खरीद लूँगी लाई मुझे सारे आम दे दीजिए कालू का हुआ टूनी चुडिया की बात सुनता है कि टूनी चुडिया उसकी छुपाईवे सारे बड़े आम खरीदने की बात कर रही है तो कालू अपने मन में सोचता है अरे ये टूनी छड़िया तो मेरे बड़े आमों के पीछे ही पड़ गई है अब मैं इसको अपने ये इतने मीठे और रसीले आम नहीं बेश सकता इतने सारे बहाने तो बना दिये लेकिन ये है कि मानी नहीं रही अब मैं क्या करूँ अरे क्या हुआ कालू भईया आप क्या सोचने लगे चलिए मुझे ये सारे बड़े वाले आम पैक करके दीजिए न क्या दाम है उनके ज्यादा नहीं बस थोड़े से महंगे है ये 200 रुपे किलो वाले आम है क्या बात है कालू भईया अब मुझे समझ में आया अब तुम्हारे आम कोई क्यों नहीं खरीद रहा है अरे इतने महंगे आम कौन ही खरीदेगा और ये चोटे वाले आम कैसी दिए ये चोटे वाले आम ये तो 80 रुपे किलो है तो फिर ठीक है भईया यही वाले आम मुझे दे दो मैं भी तुम्हारे ये बड़े वाले आम नहीं खरीदूंगी अरे कैसी बाते कर रही हो टूनी बहन ये लो अपने 80 रुपे किलो वाले आम इसी तरहां कालू कोई अपने बड़े वाले आम के लालश में उन्हें नीचे चुपा कर रख लेता है और किसी भी क्राहत को नहीं बेचता शाम को जब कालू कोई वापस अपने घर जाता है तो बड़े वाले आम को अपने साथ घर लेकर आता है और अकीली ही वो बड़े वाले आम को खाने लगता है तब ही कालू कोई की पेटी बुल-बुल अपनी पापा की पास आकर बैट जाती है पापा मुझे भी ये बड़ा वाला आम खाने को दीजिए न तुम लोगों से मैंने कितनी बार कहा है कि बाहर छोटे वाले आम की पेटी रखी है जाओ उस मेंसे जाकर जितने भी आम खाने हैं खालो लेकिन मैं ये अपने बड़े वाले आम मेंसे तुम मेंसे किसी को भी नहीं दूँगा अरे यहां तक कि मैंने अपने ग्रहा को भी ये वाले आम नहीं बेचे और तुम लोगों को क्या लगता है कि मैं ये खाने के लिए तुम लोगों को दे दूँगा बिल्खुल भी नहीं कालू कोई को बुलबुल पर इस तरह चिलाता हूँ देख कर कालू की पत्ली टुन्टुनी चिडिया कालू की पास आती है आरे ऐसा क्या कर दिया मेरी बेटी ने जो तुम इसके उपर भी जोर-जोर से चिला रही हो ममी मैंने तु पापा से सिर्फ ये बड़ा वाला आम खाने के लिए मांगा था लेकिन पापा ने मुझे डाट दिया देखो टुन्टुनी मुझे मेरे आम खाने के बीच में कोई भी परिशान करे मुझे अच्छा नहीं लगता इसलिए तुम और बुल-बुल अभी के अभी यहां से जाओ और मुझे आराम से मेरे आम खाने दो मैंने बहुत पक्षी देखी है लेकिन तुम्हारी जैसा आम के इतना बड़ा लालची पक्षी मैंने आज तक नहीं देखा जो आम के लालच में अपनी बीवी और बच्चों पे इस तरह चिलाई हाँ हाँ मैं हूँ आम का लालची और मैं अपने आम के लालच को कभी खत्म नहीं करूँगा क्योंकि मुझे आम बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं वो भी ये बड़े वाले रसीले आम इन्हें तो मैं अपने ग्राहक तक को नहीं देता तो तुम लोगों को क्या खाक दूँगा ये आम सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए हैं और इन्हें सिर्फ मैं ही काऊंगा कोई मुझे आम का लालची कहे या कुछ भी मुझे फर्क नहीं परता लालच किसी भी चीज कहो इतना लालच करना अच्छी बात नहीं होती और तुम्हारा ये आम को जोतना लालच है न देखना एक दिन तुम्हें परबात कर देगा इसलिए मैं तुमसे कह रही हू बोल मिलके पापा अपनी आम के लालच को तुम कम कर लो इतना बोलकर टुन्टुनी चुड़ी अपनी पती की कमरे से बाहर निकल आती है टुन्टुनी के जाने की बाद कालु कववा आराम से पैट कर अपनी आम को खाने लगता है फिर कालू कव अपनी दुकान पर वापस जाता है और फिर से वही छोटी-छोटी आमों को बेशते लगता है तब ही बंटी कबूतर वहाँ आ जाता है कालू भाई साब तुम ऐसा करोगे क्या मैं तुम पर इतना भरोसा करके ये छोटे वाले आम लेकर गया था और ये आम तो बिल्कुल भी मीठे नहीं है अरे कैसी बाते कर रहे हो बंटी बैया, मैंने तो तुम्हें अच्छे आम दिये थे, और कल से मैंने कितने आम बेचे हैं, और कोई तो शिकायत लेकर आया नहीं, सिर्फ तुम ही शिकायत लेकर आयो, तबी वहाँ पर टूनी चुडिया भी आ जाती है वा कालू भाया वा, तुमने मुझे कितना अच्छा बेफकूब बनाया, बड़े वाले आम तो तुमने दिये ही नहीं, ऊपर से मुझे ये फीके फीके आम पकड़ा दिये, मुझे ये आम नहीं चाहिए, लो रखो अपने आम, और मुझे मेरे पैसे वापस करो हाँ कालू भाया, मुझे भी आम नहीं चाहिए, चलो ये आम वापस ले लो, और मुझे मेरे पैसे वापस दे दो ऐसा का होता है, कि मैं पैसे वापस कर दूँगा, अगर मैं सबको ऐसे ही पैसे वापस करने लगा, तो मेरे आम का धंदा तो चौपट हो जाएगा, और मैंने तो तुम्हें अच्छे आम दिये थे, पैसे वैसे कुछ वापस नहीं दे पाऊंगा तो फिर ठीक है, पैसे ना दो कालू भईया, तुम्हारा धंदा तो वैसे भी चौपट हो गया, समझ लो, मैं पूरे जंगल में ये बात फैला दूँगा, कि तुम अच्छे अच्छे आम अपने लिए रख लेते हो, और हम सबको खराब आम पकड़ा देते हो, फिर देखन पूरे जंगल में कोई भी तुमसे आम नहीं खरीदेगा, हाँ बंटी भईया, बिल्कुल सही कह रहे हैं, देखना मैं भी पूरे जंगल में ये बात फैला दूँगी, कि तुम सबसे खराब आम बेशते हो, फिर कोई भी तुमसे आम नहीं खरीदेगा, अब बंटी कबूत इतनी परिशान काही बैटी हो बुलबुल की पापा अरे तुम सही कह रही थी टुंटुनी मुझे मेरे लालच कफल मिल गया मुझे आमों को लेकर इतना लालच नहीं करना चाहिए था मेरा आम बेचने का दंदा तो चौपट हो गया मुझे तुमारी बात मान लिनी चाहिए थी लेकिन मैं आगे से ध्यान रखूंगा और अपने आम को लेकर इतनी लालच नहीं करूंगा इस तरहां लालची कवी को उसके लालच कफल मिल जाता है